Hello students, welcome welcome to IFAS Aptitude. तो question of the day के आज के जो हमारे सवाल हैं, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हम करने वाले हैं इस सेशन के अंदर, question of the day के अंदर। तो बैक टू बैक मैं आपको बताऊंगा कैसे इस तरह के सवालों को किया जाता है, मज़ा आएगा। प्रॉफिट एंड लॉस के कुछ सवाल हैं यहाँ पे हमारे पास। तो let's start करते हैं, start with the very first question. So let's start. Practice questions. So very first question on a screen, पहला सवाल स्क्रीन पे ये रहा, ट्राई टू अंडरस्टैंड क्या कह रहा है। बोल रहा है when an article is sold at three by fifth of the mark price, यानी कि मार्क प्राइस के थ्री बाई फिफ्थ पे अगर किसी आर्टिकल को मैं बेचता हूं, उसको सोल्ड करता हूं, the loss percentage was ten percent, तब मेरे पास जो लॉस परसेंटेज है वो दस परसेंट हो। क्या करूं, ध्यान से देखो। <clears throat> यहाँ पे तीन चीजों के बारे में बात हो रही है, mark price, selling price and cost price. ठीक है, <clears throat> अगर लॉस टेन परसेंट है तो मैं मान लेता हूँ, let's assume the cost price is hundred. अगर सौ मेरा कॉस्ट प्राइस है तो अगर मुझे दस परसेंट का यहाँ पर दस परसेंट का यहाँ पर लॉस हो रहा है तो selling price will be ten ninety. Now अब हमसे ये कह रहा है when article was sold at three by fifth, अगर आर्टिकल को मैंने थ्री बाई फिफ्थ पे यहाँ पर सोल्ड कर दिया तो भाई मार्क प्राइस अगर मैं एक्स मान लेता हूँ तो एक्स का थ्री बाई फिफ्थ पे अगर मैं इसको सोल्ड करता हूँ तो नाइन्टी में सोल्ड करूँगा, तो इसका वैल्यू क्या होगा, the value of the mark price will be one fifty. एक सौ पचास का यहाँ पे मार्क प्राइस मार्क प्राइस होगा और नाइन्टी का सेलिंग प्राइस एंड हंड्रेड का cost price. The article should be sold at what fraction, article को <coughs> कितने फ्रैक्शन में, what fraction of mark price to earn ten percent profit. कह अगर उसको दस परसेंट प्रॉफिट कमाना हो, अगर उसको दस परसेंट लॉस की जगह दस परसेंट प्रॉफिट कमाना हो तो उसको मार्क प्राइस के कितने फ्रैक्शन में उसको बेचना पड़ेगा। भाई सौ अगर रुपए इसका कॉस्ट प्राइस है तो अगर इसको अगर एक सौ दस रुपये में बेचना चाहिए था तब उसको दस परसेंट का यहाँ पर प्रॉफिट होता। एक सौ दस रुपये में जब बेचेगा, सौ रुपये पे दस परसेंट का प्रॉफिट तब होगा उसको। Now mark price अगर एक सौ पचास है, एक सौ पचास का कितने फ्रैक्शन पे ये बेचे जिससे उसको एक सौ दस रुपये यहाँ पे सेलिंग प्राइस हो। मान लेते हैं वो एक्स फ्रैक्शन पर उसको बेचता है तो एक्स का वैल्यू क्या होगा, The value of X will be eleven by fifteen. तो यानी कि मार्क प्राइस के ग्यारह बट्टे पंद्रह, मार्क प्राइस के इलेवन बाई फिफ्टीन फ्रैक्शन पर उसको बेचना पड़ेगा, जिससे उसको यहाँ पर दस परसेंट का प्रॉफिट होगा। तो सवाल अच्छा है, क्वेश्चन बेसिक कॉन्सेप्ट के ऊपर ही है, बस पूछने का जो तरीका है वो कुछ इस तरह से है। ठीक है, एक बार इसको देख लो, शानदार सवाल है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़े अगले सवाल पे। <clears throat> देखो, try to understand it, try to understand this question, then we will discuss it. Find the cost price of the cycle for Rohan. तो हमें कॉस्ट प्राइस है वो यहाँ पर निकालना है, कितना होना चाहिए। ठीक है, चलिए ध्यान से देखिए, बोल रहा है हमसे Rohan sells, Rohan sells his cycle, Rohan sells his cycle to Mohan at twenty percent profit. ठीक है भाई, रोहन ने मोहन को साइकिल बेची कितने पे, बीस परसेंट यहाँ पे प्रॉफिट पे। अगर सौ इसका कॉस्ट प्राइस है तो उन्होंने उसको बेचा बीस परसेंट प्रॉफिट पे, यानी कि एक सौ बीस रुपये में। Mohan spends four hundred on the repairing. ठीक है, मोहन ने उस पर चार सौ रुपये रिपेयरिंग पे लगाया। तो ये है हमारा रोहन और ये है मोहन। <coughs> इसकी प्राइस को हंड्रेड एक्स मान लेते हैं, तो ये कितना होगा, वन ट्वेंटी एक्स। अब मोहन ने इसमें चार सौ रुपये और ऐड किए रिपेयरिंग पे, तो कुल मिला के वो साइकिल उसको एक सौ बीस एक्स प्लस फोर हंड्रेड की पड़ रही है। On repairing of the cycle, after that he sold it to Tina. इसने इस साइकिल को टीना को बेच दिया एट ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट प्रॉफिट, बारह दशमलव पाँच परसेंट प्रॉफिट पर। If the cost price of cycle for Tina is four thousand and five hundred, तो इसका मतलब टीना ने उसको चार हज़ार पाँच सौ रुपये में खरीदा होगा, यानी कि मोहन के लिए वो चार हज़ार पाँच सौ क्या होगा, सेलिंग प्राइस होगा, टीना के लिए वो कॉस्ट प्राइस होगा। <clears throat> तो इस वैल्यू का बारह पॉइंट पाँच परसेंट अगर प्रॉफिट में देखूं तो देखो बारह पॉइंट पाँच परसेंट का मतलब क्या होता है, आपको मैंने परसेंटेज बताया था, परसेंटेज में आपको मैंने परसेंटेज टू फ्रैक्शन कन्वर्जन बताया था, तो बताया था कि भाई ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का मतलब क्या होता है, वन बाई एट। तो इसका मैं निकाल लेता हूँ नाइन बाई एट। वाई? क्योंकि एट क्या है, एट इज हंड्रेड परसेंट, और one is what, one is 12.5%, ये मैंने आपको बताया था। तो बारह परसेंट, <coughs> बारह पॉइंट पाँच जो परसेंट है वो मैं क्या करूँगा, इसी प्राइस में ऐड कर दूँगा, तभी तो मुझे कुल मिला के वो सेलिंग प्राइस मिलेगा, क्योंकि 12.5% का मुझे प्रॉफिट मिला। ये क्या है एक्चुअल में, इस कॉस्ट प्राइस, इस कॉस्ट प्राइस में 12.5% को आपको करना है ऐड, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा सर, नाइन बाई एट निकाल लूँगा, that will be equal to 4500। तो when you will solve it, तो हमको बताना है cost price of cycle for Rohan. Rohan के लिए जो कॉस्ट प्राइस है, नहीं हंड्रेड एक्स का वैल्यू फाइंड करना। हंड्रेड एक्स का वैल्यू फाइंड करने के लिए एक्स का वैल्यू निकालना पड़ेगा। 500 क्रॉस मल्टीप्लाई करो, 4000 and this will be 120x, तो 400 इधर आएगा, तो एक्स का वैल्यू कितना जाएगा, 3600 अपॉन 120, यानी कि 30। एक्स का वैल्यू 30 है तो इसका मतलब क्या होगा, 30 इंटू हंड्रेड यानी कि 3000 रुपीज़, तीन हज़ार रुपये यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा, कॉस्ट प्राइस आ जाएगा। That will be the right answer. So एक बार देख लो और बताओ। ठीक है, आया समझ में? कोई दिक्कत समस्या परेशानी तो नहीं है इसमें? आगे देखो, next question, try to solve it, try to understand. एक मिनट का समय आपको दे रहा हूँ, you one minute for this question.
ठीक है, चलो देखिए क्या कह रहा है। Karan purchase an article marked up by 50% at a discount of 20%, but later he found that the article was having a defect, so he decided to return it, but the shopkeeper returned him only 90% of what he had paid. What is the profit or loss of the shopkeeper in the whole transaction? कहने का मतलब क्या है, करण ने परचेज किया क्या एक आर्टिकल को जिसको मार्कअप किया गया है 50% ऊपर, ठीक है। करण ने एक परचेज किया आर्टिकल को, अगर 100 रुपये का आर्टिकल है, purchase an article marked up by 50% at, uh, 50% percent at a discount of 20%। <coughs> एक second, Karan purchase an article marked up by 50% at a discount of 20%, but later he found that the article was having a defect. तो कुछ इस तरह का सवाल कह रहा है कि भाई सबसे पहले इसको मार्कअप कर, कर दिया उसने 50% ऊपर, तो 100 का 50% ऊपर यानी कि 150, उसका इसको डिस्काउंट दिया गया, तो डिस्काउंट अगर दिया गया 20% का तो उसको आर्टिकल कितने का पड़ेगा, यानी कि 20% का डिस्काउंट, पंद्रह एक सौ पचास का 20%, 30 रुपये का अगर डिस्काउंट मिलेगा तो 120 रुपये। कह रहा later he found that the article was having a defect, so he decided to return it, but the shopkeeper return him only 90% of what he had paid. जो उसने पे किया <clears throat> तो करण ने 120 रुपये उस शॉपकीपर को पे किए होंगे, क्योंकि वो आर्टिकल था 100 रुपये का कॉस्ट प्राइस था उसका, 50 रुपये उसको मार्क किया गया है, 150 रुपये उसके मार्क प्राइस है और 20% का वहाँ पे डिस्काउंट दिया गया है, तो उसको 120 रुपये का पड़ा होगा। लेकिन अब ये क्या हुआ, इसमें कोई डिफेक्ट पाया, डिफेक्ट पाने के बाद उसने क्या करा, उसको वापस किया और shopkeeper return him only 90% of what he had paid. उसने 120 रुपये पे किए होंगे <clears throat> लेकिन शॉपकीपर ने उसको केवल 90% ही पैसा वापस किया, तो 120 का 90% कितना होगा, 108, 90% ऑफ 120 विल बी 108। <clears throat> तो उसने 120 की जगह उसको केवल <clears throat> 108 रुपये ही पे किए। What is the profit और loss of the shopkeeper in the whole transaction? जो प्रॉफिट और लॉस है शॉपकीपर का <clears throat> होल ट्रांजैक्शन वो हमको बताना है। उस शॉपकीपर को उस आइटम को वापस मिल गया पूरा का पूरा, यानी कि उसने कुछ भी यहाँ पे आर्टिकल में तो नहीं खोया, आर्टिकल उसको तुरंत का अपना वापस मिल गया, कोई दिक्कत की बात नहीं। उसने कितना पैसा पाया, 100 रुपये का आर्टिकल था, उसको 108 रुपये उसने क्या करे, <clears throat> 120 रुपये पहले उसने पे किए थे, उस पर्सन ने एक सौ बीस रुपये पे किए, अब उसने दोबारा से उसको एक सौ आठ रुपये वापस कर दिए। अगर एक सौ बीस रुपये पहले उसने दिए थे उस शॉपकीपर को और एक सौ आठ रुपये शॉपकीपर को वापस करने पड़े, तो यानी कि उसको बारह रुपये, बारह रुपये यहाँ पे उसको क्या करने पड़े, उसे वापस देने पड़े, यानी कि बारह रुपये का, बारह रुपये का <coughs> यहाँ पर उसको क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ, यानी कि that will be option number C. तो क्वेश्चन कुछ इस तरह से, ध्यान से अगर पढ़ोगे तो आपको चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। देख लो इसको एक बार, फिर हम चलते हैं अगले सवाल पे। <clears throat> चलो next question, take your time, <clears throat> एक मिनट का समय लो। देखिए समय समाप्त हो चुका है। <clears throat> क्वेश्चन से क्या कह रहा है, Ayush buys an article for rupees eight hundred and sold at twenty percent profit and get some money. Ayush ने क्या किया, बाई किया कुछ आर्टिकल को फॉर रुपीज़ एट हंड्रेड, यानी आठ सौ रुपये में, ठीक है भाई। अगर आठ सौ रुपये में ये कुछ आर्टिकल को बाई कर रहा है तो कैसे करेगा, देखो, <clears throat> and sold it for twenty percent profit, और उसको बीस परसेंट प्रॉफिट पे इसको क्या कर रहा है, बेच रहा है। अगर बीस परसेंट प्रॉफिट पे अगर इसको बेचेगा तो कितने में बेचेगा, आठ सौ का बीस परसेंट कितना होता है, एक सौ साठ, यानी कि नौ सौ साठ रुपये में इसको बेच रहा है। This is the cost price and this is the selling price, and get some money, and from that money he gain, he gain he again buy the same article at previous cost, ठीक है भाई। एंड गेट सम मनी, उसको पैसा मिला, and from that money he again buy the same article at the previous cost. उसने दोबारा से उसी आर्टिकल को <coughs> फिर से खरीद लिया आठ सौ रुपये में, but this time he sold it at fifteen percent loss. उसको कितने परसेंट का लॉस हुआ, पंद्रह परसेंट का लॉस हो गया भाई। <coughs> previous cost पे, and from that money he again buy the same article at previous cost. <coughs> तो उसको अब इसको क्या हुआ, पंद्रह परसेंट का यहाँ पे लॉस हुआ। तो आठ सौ का पंद्रह परसेंट एक सौ बीस, यानी कि कितने का पड़ा इसको, छः सौ अस्सी, छः सौ अस्सी का इसको पड़ेगा article. Find the overall profit and loss. Overall profit and loss कितना हुआ भाई, ये देखो <clears throat> यहाँ पे इसने एक सौ साठ रुपये कमाया, यहाँ पे इसने एक सौ बीस रुपये गवाया, तो गवाया तो कितना बचा, चालीस रुपये बचा। तो आठ सौ का चालीस कितना हो जाएगा, दैट विल बी व्हाट, पाँच परसेंट। इसने पाँच परसेंट यहाँ पे ओवरऑल प्रॉफिट कमाया। पहले वाले प्रॉफिट में <coughs> उसको बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ, दूसरे बार में इसको पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट हुआ आठ सौ रुपये में ही। ठीक है, अब हो क्या रहा है <clears throat> ध्यान से देखो, पहले चालीस रुपये बच गए थे उसके, वो जो एक सौ साठ रुपये बन गए थे उसके, अब दूसरी बार में उसने एक सौ बीस रुपये गंवा दिए, इसकी वजह से उसने देखा चालीस रुपये ही ओवरऑल इसके पास पैसा बना, यानी कि that will be only five percent. तो इसको आप एक बार देख लो और बताओ कि बात समझ में आई कि नहीं आई। <coughs> ठीक है, तो दैट वाज द क्वेश्चन। तो आई होप समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट, अगला सवाल, try to understand it, try करो इसको, एक मिनट का समय ले लो, one minute for this question, करिए। चलिए, कह रहे the cost price of a pencil is rupees eight less than that of pen, यानी कि जो कॉस्ट प्राइस है किसका, पेन का, सॉरी पेंसिल का, वो आठ रुपये कम है पेन से। अगर पेंसिल की बात करें तो पेंसिल का कॉस्ट प्राइस आठ रुपये अगर कम है पेन से, तो दिस इज पेन, पेन का कॉस्ट प्राइस, और पेंसिल का कॉस्ट प्राइस क्या होगा, उससे आठ रुपये कम, आठ रुपये कम, यानी कि एक्स माइनस एट हो जाएगा।
When the pen is sold at 50% profit, अभी कह रहा है जब पेन को 50% प्रॉफिट पे मैंने बेचा, this will be 1.5 times of x, डेढ़ गुना हो जाएगा इसका profit. And pencil is sold at 150% profit, pencil को 150% प्रॉफिट पे बेचा, so this will be what, this will be 2.5 times of x, इसका ढाई गुना हो जाएगा क्योंकि 150% तो प्रॉफिट है और कॉस्ट प्राइस कितना है 100%, यानी कि 250% इसका निकाल लो, यानी कि two point five two point five times of x. Now find the cost price of pencil. अगर हमसे कह रहा है it is found that the selling price of both the article is same, दोनों आर्टिकल का जो हमारा सेलिंग प्राइस है वो बराबर है, तो यानी कि 1.5 times of x equal to this, sorry this will be x minus eight, right. Cost price का होगा ना, कॉस्ट प्राइस कितना है एक्स माइनस एट है। अभी कह रहे हैं दोनों सेलिंग प्राइस बराबर है, अगर दोनों सेलिंग प्राइस बराबर हैं तो this will be this 1.5 times of x, 1.5 times of x will be equal to 2.5 times of x minus 8। <coughs> When you will solve it, तो सॉल्व करो कितना आएगा, क्रॉस इसमें अंदर मल्टीप्लाई करो, five x minus forty three x, तो एक्स का वैल्यू क्या आएगा, this will be five x minus three x, this will be forty, यानी कि अपॉन टू, यानी कि दिस विल बी ट्वेंटी। तो ट्वेंटी रुपीज़ हमारे एक्स की वैल्यू आएगी। हमसे क्या पूछा, find the cost price of pen, pen का कॉस्ट प्राइस कितना होगा, बीस रुपये, that will be the answer, option number A. बात समझ में आ गई। हमने क्या करा, ये कह रहा है हमसे पेंसिल की जो कॉस्ट है वो पेन से आठ रुपये कम है, तो पेन की जो कॉस्ट प्राइस है उसको एक्स मान लिया, पेंसिल हो जाएगा एक्स माइनस एट। पेन पे यहाँ पे फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट है, पेंसिल पे डेढ़ सौ परसेंट का, तो इसका कॉस्ट प्राइस आ जाएगा one point five x and two point five times of x minus eight. अब ये दोनों चीज़ बराबर है, ये दोनों के जो कॉस्ट प्राइस, जो सेलिंग प्राइस है, both selling price are equal. अगर दोनों सेलिंग प्राइस बराबर हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, दोनों को बराबर रख दो और यहाँ से एक्स का वैल्यू निकालो, that will be twenty rupees. बीस रुपये यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा इसका selling price, that will be option number A. ठीक है, that will be option number A. <clears throat> कोई दिक्कत समस्या परेशानी है इसमें तो बताएं। <clears throat> चलो देख लो इसको एक बार, आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन ऑन स्क्रीन करिए, ट्राई टू अंडरस्टैंड इट, सोचिए समझिए कैसे सॉल्व करें। एक मिनट का समय दे रहा हूँ।
चलिए समय समाप्त, मैंने आपको मोर देन सफिशिएंट टाइम यहाँ पे दे दिया है। इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। कह रहा है a vegetable seller buys potato and tomato in rupees 7.5 पर केजी। क्या कह रहा है, वेजिटेबल सेलर ने कुछ पोटैटो और कुछ टमाटो 7.5 रुपीज़ पर केजी में क्या करा है, सेल किया है। ठीक है, तो पोटैटो टमाटो इसने 7.5 रुपये पर केजी में, सॉरी बाई किया है। अ, ठीक है, if he sell potato at profit of 22%, अगर वो सेल करता है पोटैटो को 22% प्रॉफिट पे और टमाटो को 8% लॉस पे, what is the selling price of tomato if the whole, if in whole transaction there is no profit and no loss. ना ही प्रॉफिट हो रहा है ना ही लॉस हो रहा है, हमको ये बताना है आखिरकार क्या सेलिंग प्राइस होगा टमाटो का। <coughs> तो एक एक किलो के बारे में बात कर लेते हैं। ठीक है, एक एक किलो के बारे में अगर बात करें, देखो ध्यान से, क्या कोई और तरीका है 7.5 रुपीज़ के अलावा कुछ और मान सकते हैं? हम्म, पोटैटो को 22% यहाँ पे, ठीक है भाई। <clears throat> अगर ये इसका कॉस्ट प्राइस है 7.5 रुपीज़ और यहाँ पर इसका सेलिंग प्राइस है कुछ ठीक है, सेवन पॉइंट फाइव रुपीज़ ये, सेवन पॉइंट फाइव रुपीज़ ये। कहने का मतलब अगर इसको कोई भी प्रॉफिट, इसको कोई भी प्रॉफिट या लॉस नहीं हो रहा है, इसका मतलब क्या? इसका मतलब है कि जो इसका प्रॉफिट है वही इसका लॉस भी है। ठीक है, तो यहाँ पे सेलिंग क्या है, what is the selling price? <coughs> Selling price हो जाएगा इसका क्या, ट्वेंटी टू परसेंट। तो इसकी जगह कुछ और मान लेते हैं, सौ मान लेता हूँ, दोनों का कॉस्ट प्राइस सौ है। अगर बाईस परसेंट का इसको प्रॉफिट हो रहा है यानी कि एक सौ बाईस परसेंट। अगर यहाँ भी अगर देखा जाए सौ से काम नहीं चलेगा, एक काम करो उसको वही ले लो, इसको सेवन पॉइंट फाइव भी एक मान के चलो, सेवन पॉइंट फाइव अगर मान लेते हैं रुपीज़ पर के जी है, <coughs> तो यहाँ पे बाईस परसेंट का यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है। बाईस परसेंट का प्रॉफिट का मतलब one twenty two percent of seven point five, ये हो जाएगा इसका एस पी। यहाँ पे अगर एस पी इसका सेवन पॉइंट फाइव है, इसको लॉस में बेच रहा है तो सेवन पॉइंट फाइव का नाइन्टी टू परसेंट। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आठ परसेंट क्या है, आठ परसेंट यहाँ पे लॉस दिख रहा है। अगर लॉस है तो हंड्रेड में माइनस करोगे। ऐसा करने पे <coughs> यहाँ पे जो प्रॉफिट और लॉस है वो दोनों बराबर है, तभी तो इसका नो प्रॉफिट नो लॉस होगा। <coughs> अब देखो यहाँ पे प्रॉफिट कितना है पहले वाले केस में, द प्रॉफिट इज व्हाट, सेवन पॉइंट फाइव का ट्वेंटी टू परसेंट। इसका मतलब, कहने का मतलब ये है, ध्यान से देखो, इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं कि सेवन पॉइंट फाइव का जो ट्वेंटी टू परसेंट है, <coughs> जो उसका लॉस है, प्रॉफिट ट्वेंटी टू परसेंट इतना, ठीक है। एक सेकेंड रुको, क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ लग रहा है मुझे। <coughs> तो इसको अगर मैं सॉल्व करूँगा तो दोनों बराबर होंगे। What is the selling price of tomato the whole transaction, there is no profit and no loss. ठीक है भाई, सेलिंग प्राइस हमको बताना है, ठीक है, <coughs> टोमेटो का। <coughs> अच्छा, दोनों को ये सेवन पॉइंट फाइव रुपीज़ पर के जी में बेच रहा है ना, यानी कि को, ठीक है। तो क्वेश्चन में कुछ ना कुछ मुझे लग रहा है गड़बड़। अगर दोनों का सेलिंग प्राइस सेम हो, सेलिंग प्राइस अगर दोनों का सेम हो, कॉस्ट प्राइस ये दे रखा है। चलो इस क्वेश्चन को दो मिनट के लिए स्किप करते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन में मुझे थोड़ा सा यहाँ पे लग रहा है कि हो सकता है मे बी इस सवाल में कुछ गलती हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पहले कर लेते हैं, फिर इसको दोबारा से लौट जाएंगे अगर ये सवाल सही होगा तब। अगला सवाल, ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस, सोचिए क्या कह रहा है। Johnny calculates his profit at cost price while Ginny at selling price. वो क्या रहा है, जॉनी और जिनी यहाँ पे दो पर्सन है। जॉनी अपने प्रॉफिट को अपने कॉस्ट प्राइस से कैलकुलेट करता है, जो कि बाय डिफॉल्ट यही होता है, लेकिन जो जिनी है वो अपने सेलिंग प्राइस से कैलकुलेट करती है अपने प्रॉफिट को। The cost price is same for all and everyone, calculate their profit at ten percent. और दोनों लोगों ने अपने प्रॉफिट को दस परसेंट कैलकुलेट किया और ये कह रहा है दोनों का जो कॉस्ट प्राइस है वो बराबर। Then find the ratio of the selling price. भाई सेलिंग प्राइस हमको निकालना है। अगर मान लेते कॉस्ट प्राइस दोनों का सौ सौ है, दोनों का सौ सौ है, प्रॉफिट इसको कितना हुआ दस परसेंट का, यानी कि इसका जो कॉस्ट प्राइस अगर सौ है तो सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा एक सौ दस। <coughs> यहाँ भी अगर दस परसेंट का प्रॉफिट है, लेकिन यहाँ पे सेलिंग प्राइस के रेस्पेक्ट में, सेलिंग प्राइस के रेस्पेक्ट में यहाँ पर प्रॉफिट को कैलकुलेट किया जा रहा है, तो भाई क्या होगा, सेलिंग प्राइस के रेस्पेक्ट में देखा जाए तो profit is ten, then what will be the profit, profit कितना होगा, सेलिंग प्राइस क्या होगा यहाँ पर <coughs> ज़्यादा, x minus hundred divided by x होगा, ठीक है, अपॉन में क्या आएगा, सेलिंग प्राइस आएगा, जब भी सेलिंग प्राइस के रेस्पेक्ट में बात होगी। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, दिस विल बी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे बनेगा x will be equal to ten times of x minus this will be one thousand, तो this will be what, this will be nine x equal to one thousand, तो एक्स का वैल्यू वन थाउजेंड अपॉन नाइन, ठीक है, ये आपका हो जाएगा selling price, this will be the selling price. Now हमको निकालना क्या है, find the ratio of the selling price, हमें सेलिंग प्राइस का रेशियो फाइंड आउट करना है, S P one and S P two. पहला सेलिंग प्राइस है एक सौ दस, दूसरा है हमारे पास <coughs> कितना वन थाउजेंड अपॉन नाइन, अपॉन का नाइन जाएगा ऊपर, ये cancel, ninety nine upon hundred, ninety nine upon hundred will be the right answer, option number D. ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। एक बार इसको देख लो, सवाल अच्छा है और बताओ ये बात समझ में आई कि नहीं आई। हमने क्या किया क्वेश्चन में, <coughs> हमने सबसे पहले कॉस्ट प्राइस को बराबर, तो फिर तो उम्मीद करता हूँ आपको सेशन अच्छा लगा होगा, आपको समझ में आए होंगे कि नए तरह के सवाल कुछ आपको देखने को यहाँ पे मिले। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे फ्री मॉक टेस्ट को आपको किस तरह से अवेल करना है। फ्री मॉक टेस्ट आपको जाके सबसे पहले तो वीडियो देखना है, आपको चैनल पे वीडियो मिल जाएगा इसमें कि how to avail these ten free mock test for general aptitude. जाइए इनरोल करिए ऐप के अंदर और इनको जाके अटेम्प्ट करिए, ठीक है। इस सेशन के बाद आपको वहाँ पर उस वीडियो को देखना है और ऐप को इंस्टॉल करके वहाँ पर इनको अटेम्प्ट करना है और मुझे बताना है कैसा आप स्कोर कर रहे हो, कैसा आपका प्रिपरेशन चल रहा है। आपकी प्रिपरेशन को बूस्टअप करने के लिए यहाँ पर हम लोगों ने मॉक टेस्ट दिए हैं, तो जाइए इसको अटेम्प्ट करिए। तो मिलते हैं, till then thank you so much guys and happy learning.